Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं कि CLASS 9 ICSE PHYSICS का चैप्टर नंबर 7 उसके पार्ट सी की जो न्यूमेरिकल्स है वो डिस्कस करने हमने शुरू कर दिए थे। एंड लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने फर्स्ट सेवन NUMERICAL डिस्कस कर दिया था, तो आज के लेक्चर के अंदर उसके बाकी के जो सेवन न्यूमेरिकल्स हैं उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। अब हम बात करेंगे बेटा अपने एट्थ NUMERICAL की। कहते हैं when an object of height 1 centimetre is kept at a distance 4 centimetre from a concave mirror, its erect image of height 1.5 centimeter is formed at a distance of 6 centimeter behind the mirror. So find the focal length of uh, the mirror. देखिए, पहली बात तो ये कि इसमें बहुत कुछ इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है और मुझे सिर्फ focal length of a mirror he find करना है। तो उसको फाइंड करने का तरीका ये है कि देखिए, पहले तो आपको मिरर फॉर्मूला याद होना चाहिए। सो देखिए, ये आपका बेटा यहाँ पे हो गया मिरर फॉर्मूला, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको। And the mirror formula is one upon F is equal to one upon V और साथ में प्लस वन अपॉन यू। सो हम इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके एफ को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसने मुझे हाइट ऑफ एन इमेज दी हुई है, इसने मुझे हाइट ऑफ एन ऑब्जेक्ट दी हुई है, डिस्टेंस ऑफ एन इमेज दिया हुआ है, डिस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, तो मुझे सब कुछ ऑलरेडी दिया हुआ है। सो आई डोंट थिंक कि मेरे को इन हाइट्स की जरूरत पड़ेगी। मैं डायरेक्टली you और वी का इस्तेमाल करके उसको फाइंड आउट कर सकता हूँ। देखिए, अगर मैं यू की बात करता हूँ, सबसे पहले आप ये समझिए प्लीज, अगर मैं यू की बात करता हूँ तो वो बात है, मतलब इस यू का मतलब होता है the distance of an object from the pole of the mirror. और क्योंकि ये हमेशा ऑब्जेक्ट आपका लेफ्ट साइड पे रखा जाता है, सो जब भी हम यू की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं तो वो हमेशा नेगेटिव में की जाती है। सो इसलिए मैं यहाँ पर माइनस फोर सेंटीमीटर यहाँ पे डालूँगा। पहले तो समझो, कॉन्सेप्ट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, NUMERICAL तो अपने आप हो ही जाते हैं, कॉन्सेप्ट के ऊपर ज्यादा फोकस करो। उसके बाद नेक्स्ट आता है मेरे पास कि कहता कि एक इरेक्ट इमेज बना रहा है, तो इरेक्ट इमेज जब भी किसी की बनती है वो हमेशा मिरर के पीछे बनती है, मतलब on the right side of the mirror. इसी वजह से जो वी है हमारा वो हमारा प्लस सिक्स सेंटीमीटर लिया जाएगा। बाकी फोकल लेंथ निकालने को बोला हुआ है तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूले से निकाल लूँगा। So one upon F is equal to one upon V, मतलब वन अपॉन सिक्स आपको यहाँ पे दिया हुआ है, it is minus one upon four मैं यहाँ पे करूंगा। अब बात इतनी कि इसका जो एलसीएम निकालने से अच्छा तो मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ नीचे वाला, तो ट्वेंटी फोर आपका पास नीचे आ जाएगा एंड ऑब्वियस है कि यहाँ पर आपके पास आ जाएगा दैट इज फोर और इधर बेटा आपके पास आ जाएगा minus six. As a result बेटा यहाँ पर बन जाएगा minus two by that is twenty four. तो बस जी मुझे रेसिप्रोकल करना है दोनों साइड पे ताकि मेरा एफ आ जाए। सो एफ आ जाएगा बेटा minus twenty four divide by two और आंसर आ जाएगा माइनस ऑफ ट्वेल्व सेंटीमीटर।
अब आप कहेंगे सर यहाँ तो 12 सेंटीमीटर का हुआ है, आपका आंसर माइनस ट्वेल्व आ रहा है। एक्चुअली में मेरा आंसर बिल्कुल परफेक्ट है। माइनस यहाँ पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि it is on the left hand side of the mirror, और कॉन्केव का जो फोकस या फोकल लेंथ होता है वो हमेशा नेगेटिव में होता है। देखिए ये आपके पास concave मिरर है तो फोकस हमेशा यहाँ इस साइड होता है, तो इस साइड जो भी मेजरमेंट लेते हैं वो नेगेटिव होती है ना आपकी। तो एक बात याद रखें बेटा कि जो हमारा जो प्लस और माइनस है किसी भी नंबर के सामने जो आता है वो सिर्फ और सिर्फ ये बताता है कि जिस चीज को आप मेजर कर रहे हो वो मिरर के लेफ्ट साइड में है कि राइट साइड पे। अगर तो नेगेटिव में कोई वैल्यू आ रही है तो उसका मतलब होता है कि वो चीज जिसको आप मेजर कर रहे हो it is on the left hand side of the mirror. और अगर किसी चीज को आप मेजर करते हुए आंसर आपका पॉजिटिव में आ जाता है that means that thing is on the right hand side of the mirror. So ये बात समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तभी मैंने कहा कॉन्सेप्ट पे फोकस ज्यादा करो, ऑटोमेटिकली रिजल्ट्स आपके आते जाएंगे। सो, इसका आंसर 12 सेंटीमीटर है अगर कोई मुझे बोलता है, बट मैं यहीं पे छोड़ूंगा, मेरे लिए ये आंसर परफेक्ट है, ठीक है। Okay, so next one is an object of length 4 centimeter is placed in front of uh, a concave mirror at a distance of uh, 30 centimeter. The focal length of the mirror is 15 centimeter. So where will the image form? ठीक है, and what will be the length of the image? देखिए अब इसको कैसे फाइंड आउट किया जाएगा। तो सबसे पहली बात आपको ये चीज समझनी होगी कि हमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो हमें दिया हुआ है the height of an object, ये दिया है और हमेशा पॉजिटिव होता है, तो 4 सेंटीमीटर हो गया। Concave मिरर है, ठीक है, एंड ऑब्जेक्ट जो है आपका हमेशा लेफ्ट साइड पे रखा जाता है, तो माइनस थर्टी सेंटीमीटर यहाँ पे आएगा। और जो फोकल लेंथ होती है मेरे concave मिरर की हमेशा नेगेटिव होती है, सो एफ की वैल्यू यहाँ पर माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर आपका आ जाएगा। अब हम बात करें पहले पार्ट की, कहते हैं where will the image form, मतलब we have to calculate the value of v. Now the formula, और we can say the mirror formula is given by 1 upon f is equal to 1 upon v plus 1 upon u. Now in this case, uh, we have to find the value of v. And what is given to us is the value of f and u. Now we are going to substitute the values. So we'll get minus 1 upon 15 is equal to 1 upon v plus, uh, minus 1 upon 30. So when you move this fraction to the left, it will become plus. So you will get 1 upon v is equal to minus 1 upon 15 plus 1 upon 30. Now you take LCM, LCM is 30. So you will get minus 2 and, uh, plus 1. As a result, you will get minus 1 upon 30. अब आपने क्या करना है, इसका रेसिप्रोकल लेना है। तो रेसिप्रोकल लेते ही ये आपका बन जाएगा बेटा v is equal to minus of 30 centimeter.
अब देखिए यहाँ पे जो v है वो माइनस थर्टी दिया हुआ है आपका। अब माइनस क्या बता रहा है? माइनस ये बता रहा है कि जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो इमेज है that is on the left hand side of the mirror. So इसलिए left hand side of the mirror लिखने के बजाय हम उसको लिख देते हैं in front of the mirror. तो in front of the mirror आपने तब लिखना है जब आपकी v की वैल्यू या u की वैल्यू बेसिकली आपकी माइनस में आ रही हो। बिहाइंड द मिरर हम तब लिखते हैं जब ये पॉजिटिव वैल्यू होती है। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्लस का मतलब क्या है और माइनस का मतलब क्या है आपका। उसके बाद तो कुछ नहीं था। जब हम बात करते हैं अपने बी पार्ट की तो आपको कहता है लेंथ ऑफ द इमेज पता करनी है। सो मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूलेज होते हैं, उनको आपस में इक्वेट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए मैं बी यहाँ पे लिख दिया है, बट, uh, I prefer मैं थोड़ा नीचे यहाँ पे कर देता हूँ, तो थोड़ा सा क्या होगा कि आपके लिए इजी हो जाएगा। सो, देखिए अगर मैं बी पार्ट की बात करता हूँ तो height of an image divide by height of an object, ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है। Another formula to calculate magnification is minus v by u. बस by substituting the values you will find your answer. So now we have to calculate the, uh, length of the image. Length of the image का मतलब होता है height of an image. So which implies the height of an image is equal to minus v by u into height of an object. Now minus will remain as such, और आपका जो v है वो माइनस थर्टी डालेंगे और जो u है that is given to u minus thirty यहाँ पे आ जाएगा आपका। हाँ, हाइट ऑफ एन ऑब्जेक्ट अब देखते हैं। हाइट ऑफ एन ऑब्जेक्ट आपको फोर सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो बस जी आप इसकी वैल्यू वैल्यू को सोल्व कर लीजिए। देखो ये पूरा कट रहा है, आपका आंसर जो है यहाँ पर, अ, फोर सेंटीमीटर आपका वैल्यू आ जाएगी, बट विद माइनस साइन। अब यहाँ पर माइनस साइन क्या रिप्रेजेंट करता है कि it is an inverted image. Inverted image. देखो बेटा मैंने आपको पहले भी कहा है कि मेरा काम है आपके कंसेप्ट्स को क्लियर करना, ठीक है। तो इसलिए ढंग से समझो कि एग्जैक्टली प्लस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब क्या है और किस तरीके से हमें ये जो NUMERICAL है ये सॉल्व करने हैं। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट को NUMERICAL में कहता है a concave mirror forms an image of an object placed in front of it at a distance of, uh, 30 centimetre. एक बात समझ लीजिए, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट एक बात लिखी गई है, that is the real image. ये क्यों लिखा गया है? क्योंकि रियल इमेज की जो मैग्निफिकेशन है वो हमेशा नेगेटिव होती है और उसकी हमें जरूरत पड़ेगी इस NUMERICAL को सॉल्व करने के लिए। कहता है a concave mirror forms a real image of an object placed in front of it at a distance of 30 centimeter. That means, uh, u is given to us, that is, uh, obvious है minus 30 centimeter. Whenever you are going to substitute the value of u, please remember it is always put with a negative sign. Why? Because the object is always kept on the left hand side of the mirror. So ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे प्लस कब यूज करना है, माइनस कब यूज करना है।
Next, the size of the, uh, यहाँ पे लिखा concave mirror form a real image of an object placed in front of this whose size is 3 times the size of an object. मतलब ये है आपका the magnification is given to you. Now according to the magnification, and since it is a real image, so I'll take minus of 3. Now minus 3 represents that, uh, minus represents that it is a real image. First of all समझो, minus का मतलब है it is a real image. If it is a virtual image, then you will substitute the, uh, substitute a value with a positive sign. Since it is a real image, so therefore आप यहाँ पे minus sign का इस्तेमाल करेंगे। अब बात आ जाती है 3 की। 3 ये बताता है the height of an image is 3 times the height of an object. जो स्टेटमेंट लिखी गई है मैंने उसको NUMERICAL की टर्म्स में यहाँ पे लिख दिया है। Okay, so now what we are going to do is we are going to use this, uh, value to calculate the value of V. Now how we are going to do this? It's a very simple procedure. You have to remember the formula. The formula for the magnification is minus V by U. So now the we have to substitute the value and we'll get the value of V. And उस V की हेल्प से हम आसान से फोकल लेंथ भी फाइंड आउट कर लेंगे। So, uh, M is what? Minus 3. So therefore minus of V मुझे कैलकुलेट करना है। What about U? हाँ, U is minus of 30. So minus से minus cancel हो जाएगा। As a result we will be minus of 90 centimeter. क्या बताया था कि जब आपके माइनस टर्म लिखा जाता है तो मतलब होता है in, in front of the mirror, मतलब on the left hand side of the mirror. और वही देखो यहाँ पे जो सेकंड पार्ट है उसको यहाँ पे सॉल्व करके वही बात बोली गई है और वही मैंने यहाँ पे फाइंड आउट किया है। बात सिर्फ रह जाती है कि सर अब रह गया हमारा फोकल लेंथ को कैलकुलेट करना। So 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U. Please remember, always remember the mirror formula, and, uh, while substituting the value, you must remember the sign conventions. Then only you can solve these numericals. So 1 upon F is equal to, we know the value of V, we already, uh, found this value, that is minus 90, so I'll substitute minus of 90. And, uh, what about V? V is minus 30, so that will become minus 1 upon 30. All right, so, uh, if you take an LCM, of course मैं 90 ले लूँगा, थोड़ा easy हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। So that will be minus of 3, that will be minus of, uh, it's minus of 1, minus of 1, and this will be minus of 3. So you'll get minus 4 upon 90. So, uh, that means F is equal to minus 90 over 4. So when you solve it, you will get 22.5 centimeter with minus sign. Okay, so what minus represents? That, uh, of course it is a concave mirror, and therefore the focus is on the left hand side of the concave mirror, and minus represents, uh, The same, that is the focus is on the left hand side of the mirror and focal length अभी आपका नेगेटिव आया है। सो, ये बात समझनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लस माइनस साइन कन्वेंशंस इन सबको प्लीज। इजी न्यूमेरिकल्स हैं आपके, बहुत इजी न्यूमेरिकल्स हैं, बट आपको समझना होगा कि प्लस माइनस का क्या खेल है और किस तरीके से हम ये सब कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे अपने इलेवेंथ NUMERICAL की। कहता है a concave mirror forms a virtual image of size. अब देखिए concave मिरर बोल दिया, पहली बात तो समझो ध्यान से क्या बोल रहा है। पहले तो concave मिरर बोला है, उसके बाद वर्चुअल इमेज बोल दिया। कहता है साइज जो है वो ट्वाइस है। वर्चुअल इमेज का मतलब है एम आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा। So M will be positive of two, twice है ना साइज, इसलिए टू, वन हाफ होता तो वन बाई टू कर देता, तो इस तरह करना होता है। ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस्ड है, ऑब्जेक्ट आपको पता है माइनस फाइव सेंटीमीटर ही डालूँगा मैं यहाँ पे। Find the focal length and the position of the image. पिछले NUMERICAL और इस NUMERICAL में सिर्फ इतना फर्क है कि वो रियल के लिए था, ये वर्चुअल के लिए है। प्रोसीजर सारा सेम रहेगा हमारा। सो देखिए कैसे करेंगे। So now two is equal to y2, okay, I am using the formula m is equal to minus v by u. I am using this formula. So I'll substitute the value of m plus 2 and, uh, minus of v. What is v, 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 v? We have to calculate. And what about u? U is minus of 5 centimeter, right? So v becomes 10 centimeter. Positive sign represents it is on the right hand side of the mirror or behind the mirror. ठीक है, here positive represents behind the mirror, behind the mirror. तो बहुत सिंपल सिंपल NUMERICAL है, कोई इतने टफ है नहीं है, तो इसलिए ध्यान से समझो, समझ में आ जाता है। तो ये हमारा बी पार्ट है। अब हम करेंगे बेटा अपना ए पार्ट। कहता है फोकल लेंथ जो है मिरर का कैलकुलेट करो। We have to use the mirror formula. So one upon F is equal to one upon V plus one upon U, ये हम यहाँ पे करेंगे। So one upon F will remain as such, one upon V you have to substitute 10 centimeter plus, so it is here 1 upon U, so U is minus of 5 डाल देंगे, LCM 10 आ जाएगा आपके पास, so it is 1 minus, uh, 2, so that will be minus 1 upon 10, so F will be आपका आ जाएगा माइनस टेन सेंटीमीटर। और बिल्कुल सही आंसर है क्योंकि concave का फोकल लेंथ बेटा नेगेटिव होता है, सो देयरफॉर यहाँ पे अब माइनस आपका आंसर आना चाहिए था, ठीक है। It's a very simple thing. अब हमें बात करनी है बेटा अपने ट्वेल्थ NUMERICAL की। कहता है the image formed by a convex mirror is of size 1/3 of the size of the object. पहले तो बेटा आप ये समझ लीजिए कि अगर हम बात करते हैं कन्वेक्स मिरर की, तो उसमें जब भी इमेज आपकी बनती है वर्चुअल इमेज बनती है। क्या बनती है? वर्चुअल इमेज बनती है। और क्योंकि हमेशा वर्चुअल इमेज बनती है तो जो मैग्निफिकेशन है वो हमेशा आपका पॉजिटिव रहेगा। प्लीज रिमेंबर दिस थिंग। और बस और कुछ नहीं करना था। यहाँ पर आपको मैग्निफिकेशन वन बाई थ्री आपको दिया हुआ है। अब मैग्निफिकेशन क्या होता है? माइनस वी बाई यू होता है। सो देयरफॉर अगर वी निकालूँगा तो माइनस वन बाई थ्री आ जाएगा यू, और अगर यू निकालूँगा तो माइनस थ्री वी आपका आंसर आ जाएगा। So this one is the relation between V and U, ठीक है, ये और ये।
नेक्स्ट हम बात करेंगे अपने थर्टींथ नंबर की। कहता है द इरेक्ट इमेज. देखिए जब भी बात आ जाती है इरेक्ट इमेज की, ठीक है, मैं यहाँ पे आपके लिए लिख देता हूँ कि अगर बात कर रहा है बेटा इरेक्ट इमेज की, इरेक्ट इमेज का मतलब फिर से है कि ये एक वर्चुअल है, और अगर ये वर्चुअल है तो मतलब मैग्निफिकेशन आपका पॉजिटिव होगा। ठीक है, प्लीज इसको आप नोट कर लीजिए। ये छोटी छोटी बातें होती है बेटा, बस इसी की वजह से ही आपका जो NUMERICAL है वो सॉल्व होता है। अब वो कहता है कि, अ, size double the size of the object, मतलब मैग्निफिकेशन जो है यहाँ पे आप प्लस टू लेंगे which is equal to minus V by U, तो ऑटोमेटिकली बेटा वी आपका पास माइनस टू यू आपका आ जाएगा। सो इस तरीके से आपने ये थर्टीन वाला करना था। लास्ट NUMERICAL रह जाता है, कहता है the magnification of the mirror is minus three. Minus represent है कि ये आपका हंड्रेड परसेंट एक रियल इमेज बना रहा है, एंड, uh, मैग्निफिकेशन इसने ऑलरेडी हमें माइनस थ्री दे ही दिया हुआ है। कहता है यू और वी का रिलेशन बताइए, जो कि माइनस वी बाई यू होता है। सो वी हमारे पास थ्री, uh, यू के बराबर आ जाएगा। तो इस तरह से आपने ये NUMERICAL सॉल्व करना था। सो आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने बाकी के जो सेवन न्यूमेरिकल्स थे वो डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको ये जितने भी न्यूमेरिकल्स है और उनके जो सॉल्यूशंस है वो समझ में आगे होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.